नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Acchi Tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगी शिव उपासना के समय किस दिशा में रखें अपना मुंह। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। शिव सत्य है, शिव सुंदर है और शिव ही विश्व का कल्याण करते हैं। शिव शब्द का मूल भाव होता है कल्याण, सुख व आनंद। शास्त्रों के अनुसार बिना किसी की भक्ति के इंसान शव के समान हो जाता है। श्रावण, सावन माह में शिव जी की आराधना करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है, लेकिन कोई भी देव आराधना अथवा मंत्र, स्तोत्र और स्तुतियां का फल तभी प्राप्त होता है जब आराधना विधि विधान और शास्त्रोक्त तरीकों से की जाए। शास्त्रों के अनुसार सोमवार या श्रावण, सावन माह का कोई भी दिन शिव उपासना के लिए उत्तम है, लेकिन कुछ बातों का ध्यान अवश्य रखें, जैसे शिव जी की आराधना सुबह के समय पूर्व दिशा की ओर मुंह करके करना चाहिए। संध्या समय शिव साधना करते वक्त पश्चिम दिशा की ओर मुंह रखें। अगर शिव उपासक रात्रि में शिव आराधना करता है तो उसके लिए उत्तर दिशा की ओर मुंह रखें। सोमवार शिव उपासना का विशेष दिन है। इस दिन पूजा का बहुत ही शुभ फल मिलता है, लेकिन अन्य दिनों में भी उस दिन के प्रतिनिधि ग्रह की शांति के लिए शिव पूजन कर सकते हैं। सुबह स्नान के बाद रोज भगवान शंकर के साथ माता पार्वती और नंदी को गंगा जल या पवित्र जल चढ़ाएं। चांदी का छोटा सा बिल्व पत्र लाकर घर के शिव जी पर चढ़ाएं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।